अब बाद उस रिपोर्ट की जिसने नेतन याहू से लेकर बाई दिन तक सब को डरा दिया है इस्रेल के कमांडर ने एक तरह से ऐसी बात कबूल कर ली कि अमेरिका भी इस्राइल से कहने लगा है अब तुम से ना हो पाएगा हमाज के खिलाब इस्रेल का ग्राउंड आपरेशन अब बुरी तरह फस्ता नजर आ रहा है घाजा के अंदर युद्ध इस लेवल पर पहुंच चुका है कि अब जान हमास की जाएगी या फिर इस्रेल की सेना की ये कोई नहीं जानता लेकिन जान जरूर जाएगी इसकी गैरंटी 100% है ये घाजा में क्लोज क्वार्टर बैटल का वीडियो है यानि कमरों में लड़ा जाने वाला बहुत करीबी युद्ध इस्रेल के कमांडो इस सिमारत में एक एक कमरे को खंगाल रहे हैं ताबर तोड फारिंग हो रही है किसकी गोली किसे लगेगी डर बहुत ज्यादा है ये घाजा के युद्ध की सबसे खतरनाक पिक्चर है लेकिन इस बीच एक बड़ी रिपोर्ट आई है जिसके मताबिख घाजा में युद्ध अगले दो महीने तक खत्म नहीं होने वाला यानि जनवरी और फरवरी के बाद हमास मार्च में भी जिन्दा रहेगा इस बार की पूरी गैरंटी दी जा रही है ये रिपोर्ट इसरेल की सेना के ही एक अधिकारी ने दी है सबाल है कि पाँच महीने युद्ध चला तो क्या हमास बचेगा या इसरेल इसरेल की सेना को दक्षन में सिर्फ खान युद्ध लड़ने में अपना ओप्रेशन पूरा करने में चार हफ्तों का वक्त लग सकता है यानि एक महीना या कहें पूरा दिसंबर और जनवरी इसरेल की सेना खान युद्ध में लड़ती रहेगी इसके बाद हमास के खिलाब पहली सेज का युद्ध लड़ने में एक महीने का वक्त और लगेगा यशानी फरवरी के बाद मार्च में भी युद्ध जारी रहेगा इसरेल और पशिमी देशों के मीडिया को ये बात इसरेली सेना के एक बड़े अधिकारी ने बताई है उत्तरी घाजा पर कबजा करने के बावजूद इसरेल की सेना को गलियों में युद्ध लड़ना पड़ रहा है अब दक्षिर में खान युनस के गलियों में जंग जारी है और यहां का युद्ध तो और भी खतरनाक बताया जा रहा है कुल मिलाकर समझ ये कि 7 अक्टूबर को शुरू हुआ युद्ध अब भी जारी है ये युद्ध 7 जनवरी तक भी चलेगा ये युद्ध 7 फरवरी को भी होता रहेगा और इसके बाद ये युद्ध 7 मार्च को खत्म हो जाएगा इसकी कोई गैरंटी नहीं है यानि इस्रेल और हमास की जंग 5 महीनों से आगे जाएगी अब इस्रेल की सेना के अधिकारी ये बात बता रहे है इस्रेल को इसी बात का डर है कि अगर मार्च तक हमास जिन्दा रहा तो उसकी बहुत आधुनिक मानी जाने वाली सेना के इज़त मिट्टी में मिल जाएगी पहले ही दो महीनों के अंदर इस्रेल और हमास के युद में बहुत ही खतरनाक टकर देखने को मिली है हमास के अंटी टैंक दस्तों ने इस्रेल की सेना की मींद उड़ा दी है इसमें कोई शक नहीं बंदकों को छोड़ाने वाले सीज़ फायर के बाद इस्रेल हमास पर 10 गुना तेज हमला करेगा ये सब जानते थे इस्रेल ऐसी हर कोशिश करेगा जिसकी वज़ा से हमास के पास ना बचने का रास्ता हो ना भागने का लेकिन अब जो टककर देखने को मिल रही है उसमें हमास के एंटी टैंक दस्तों ने घाजा के हर चौर हर गलियों में इस्रेल की सेना पर हमले तेज कर दिये हैं इस्राइल की सेना अपना टैंग किस गली में ले जाए और किस में नहीं और किस गली में जाकर उस पर हमला नहीं होगा ये गैरंटी कोई नहीं दे रहा है हमास की एक बॉडी कैमरा फोटेज इस्राइल को मिली है और इसमें हमास के एंट्री टैंक दस्तों को विल्डिंग में चिपे हुए देखा जा सकता है जिस जगर पर ये दस्ता छुपकर इस्राइल पर हमले के फिराक में था वहीं पर इस्राइल ने हमाई हमला कर डाला जाहिर है ऐसे थमाके में कोई जिन्दा नहीं बचा हो वैसे घाजा की गलियों में युद्ध के दोरान हमास ने भी बड़े बड़े दावे किये है हमास का दावा है कि उसने इस्राइल के 180 टैंक और बक्तरबंद गाडियों को हमले में फोर दिया है घाजा से लगातार ऐसी तज़्वीरे आई हैं जिसमें इस्राइली टैंग पर घात लगा कर हमले किये गए इस्राइल ने खुद माना है कि अब तक ग्राउंड ओपरेशन में उसके 70 से ज़ादा सैनिक मारे जा चुके हैं 200 से ज़ादा सैनिक जख्वी हुए है लहाजा हमास के खिलाब जो ताकत इस्राइल को माना जाता है उसके मताबिक नतीजे तो इस्राइल को भी नहीं मिले हैं हलाकि नेतन्याहू के सामने अपनी छवी को बनाये रखना बड़ा चैलेंज बन चुका है और घाजा पहुँचकर उनकी पहली कोशिश इसी तरफ नजर आती है अब जैसा युद्ध चल रहा है उसे देख कर लगता है कि इस्राइल को बाकी बंधकों को लेकर ज्यादा फिक्र नहीं है ऐसे में आगे की लड़ाई और भी खतरनाक होगी अब इस्राइल के ओपर बंधकों वाला प्रिशर भी पहले के मुकाबले काफी कम देखा जा रहा है इसलिए इस्राइल का पूरा फोकस अब हमास को खत्म करने पर है दो महीनों के युद्ध के बाद इस्राइल की सेना ने जो टार्गेट तैकी है उसमें से कितने पूरे हुए इस पर नितन्याहू की पहनी नजर है दो महीने के युद्ध के बाद इस्राइल को क्या हासिल हुआ घाजा पूरी तरह तबाह हो चुका है 18,000 लोग इस्राइल की बंबारी में मर चुके हैं लेकिन इस्राइल पर रॉकेट अब भी दागे जा रहे हैं घाजा पर हमास का कंट्रोल बाकी है हेजबुल्ला के साथ इस्राइल का उत्तरी बॉर्डर यानि लेबनन का फ्रंट अब भी एक्टिव है अमेरिका इस्राइल की मदद कर रहा है यानि जिसे इस्राइल पूरी तरह से खत्म करना चाहता है वो अब भी इस्राइल से लड़ रहा है इस्राइल की सेना दावा कर रही है कि वो घाजा में हमास को चारों तरब से घेर रही है इसलिए उपरेशन में वक्त लग रहा है लेकिन घाजा से कुछ वीडियो ऐसे भी आए हैं जैसे लगता है कि इस्राइल की सेना घाजा में बुरी तरह से घेर चुकी है यह वीडियो हमास के टनल वाले दस्ते ने तयार किया है जहां इस्रैल की सेना ने कैम्प लगाया हुआ है वहां हमास के लड़ाकु दस्ते चुपके से जमीन से निकल कर उन पर नजर रख रहे हैं यह इस्रैल को डराने वाला वीडियो है हमास की नजर इस्रेयल के एक एक फौजी पर है इस्रेयल को ठकर देने के लिए हमास ने एक नया वीडियो रिलीस किया है यहां हमास के रॉकेट दस्तों ने अपने ठेकानों को ओजागर करके दिखाया है क्यों उसके पास इस्राइल पर हमले के लिए कौन सनाया हथियार है ये M-19 रॉकेट है जिसकी रेंज करीब 100 किलो मीटर है हमास ने कहा है कि वो इस रॉकेट से अब इस्राइल की राजधानी तेल अवीब पर हमला करेगा ये रॉकेट और इसको धागनी वाला मल्टी लॉंच है ये घाज़ा का ही कोई हिस्सा है सवाल है कि क्या ये जगह अब तक इस्राइल और अमेरिका की सैटिलाइट की नजर में नहीं आई ना ही इस्राइल और अमेरिका के ड्रोन इसे देख पाए मुम्किन है ये पुराना वीडियो है और अब हमास में इसे जारी करके सिर्फ इस्राइल में डर पैदा करने की कोशिश की है घाजा के अलाबा इस्राइल के लिए उत्तरी बॉर्डर बड़ा खत्रा बन चुका है ये लेबनान बॉर्डर पर इस्राइल की बड़ी पोस्ट है और यहां हेजबॉल्ला ने एक एंटी टैंक मिसाइल से हमला किया और फिर देखिए क्या हुआ पहले धमाका फिर पोस्ट का बड़ा हिस्सा ढह जाता है और हाग लग जाती है हिजबॉल्ला के तरप से ऐसे खतरनाक हमले इस्रेयल की सेना लगातार जेल रही है जब इसके भारे में नेतन्याहू से पूछा गया तो उनका जवाब भी गोर करने बाला है सैनिकों के बीच इस तरह के सवालों का जवाब कैसे देना है ले आज़र ले खन्योनिस पर भी उनकी बहुत ज्यादा बैज़ती हो जाएगी इसलिए इसरेल और नेतन्याहू के सामने सबसे बड़ा डर है कि अब मार्च तक हमास जिन्दा रहेगा ये बात इसरेल की सेना अपनी रिपोर्ट में कह रही है हमास का गुना ही इतना बड़ा है कि इसरेल ने उसे पूरी तरह से खत्म करने की कसम खाई है यही वज़े है कि 7 अक्टूबर के बाद से गाजा में जिसने हाथ डाला है उसने अपना हाथ जलाया है गाजा जलता हुआ कुआ बन चुका है जो गिरेगा खत्म हो जाएगा क्योंकि इसरेल को जिसने भी अब तक रोकने की कोशिश की उसको नेतन्याहू ने सिर्फ एक जवाब दिया जब तक हमास खत्म नहीं हो जाता तब तक युद्ध जारी रहेगा बंदकों को छोड़ाने के लिए सीजफ फायर तो कर दिया गया लेकिन एक बात साफ है के अब तक इसरेल के सामने सब फेल हो चुके है इसरेल के आगे इरान फेल हो चुका है इसरेल के आगे हमास से लेकर हेजबुल्ला और यमन के हूथी भी नाकाम रहे है इस्रेल के सामने सौधी अरब और बाकी अरब देशों की जुबान पर ताला लगा है अरब देश पूरी तरफ फेल साबित हुए है इस्रेल के खिलाफ रूस भी फेल हो गया और इस्रेल ने अमेरिका को भी बता दिया कि वो इस्रेल से है इस्रेल उस से नहीं, यानि अमेरिका भी फेल है नितन्याहू अब कोई बात बरदाश्ट नहीं करेंगे वो बैक फुट पर नहीं, फ्रंट फुट पर तबाही मचाएंगे उन्होंने अमेरिका को भी इस बात का एसास दिला दिया है कि हमास को खत्म करने तक बिलकुल नहीं रोकेंगे हमास की मौत 100% पक्की है, ये नितन्याहू की गैरंटी है उत्तरी घाजा के अस्पताल इस्रेली बंबारी के सबूत बने तो दक्षन में खान योनस के रिहाशी इलाके इस बंबारी के सबूत बन रहे है यहां बंब गिरा तो 10 लोग फौरण मारे गए, कई घायल हो गए, तबाही के ऐसी तस्वीरें हर जगे दिखी घाजा में बंबारी रोके, इसके लिए इस्रेल पर दबाव डाला जा रहा है लेकिन उसका असर शुन है, इसरेल को अमेरिका से मिल रही मदद इसका सबसे बड़ा सबूत है जो फिर से सीजफायर की कोशिश के आगे दीवार बन चुका है अमेरिका ऐसी बंबारी रोकने के लिए संयुक्त राश्ट सुरक्षा परिशद में आएप रस्ताओं के खिलाफ वीटो कर चुका है हमास को खत्म करने के लिए अमेरिका ने इसरेल को 15,000 बंकर बस्टर बंब भेजे हैं घाजा पर बंबारी के लिए अमेरिका ने इसरेल को 57,000 तोब के बोले सप्लाई किये हैं एक तरह से बाइडन मौत माट रहे हैं ये इल्जाम अमेरिका पर बार बार लग रहा है अमेरिका एक तरफ कह रहा है कि युद्ध जल्दी खत्म हो दूसरी तरफ वो ये भी नहीं चाहता कि सीजपायर हो अमेरिका इसरेल को लगातार बम भीज रहा है और इसरेल घाजा पर लगातार बमबारी भी कर रहा है लेकिन दो महीनों के बाद भी ये युद्ध जारी है और हमास जिन्दा है सवाल है कि क्या हमास के पास इतनी बड़ी ताकत है और क्या इसरेल इतना कमजोर है कि वो मार्च तक हमास को खत्म नहीं कर पाएगा